ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। चुनाव कई राज्यों में तो कंप्लीट हो चुके हैं, वोटिंग उनकी कंप्लीट हो चुकी है और कई राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। राजस्थान में चुनाव होना भी बचा हुआ है और तेलंगाना में भी चुनाव का जो चरण है अभी बचा हुआ है। तो आइए हम समझते हैं कि मेदिनी ज्योतिष क्या कहती है, पांच राज्यों के जो चुनाव होने वाले हैं उसका क्या मुंडेन एस्ट्रोलॉजी, जिसको मेदिनी एस्ट्रोलॉजी कहते हैं, वो क्या इंडिकेशन कर रही है, इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, जीतेगा कौन और हारेगा कौन ये तो 3 दिसंबर को पता ही चल जाएगा, ये कंफर्म है। 3 तारीख को, और पहले भी वैदिक ज्योतिष के अनुसार प्रेडिक्शन किया जा चुका है और जब भी प्रेडिक्शन किया जाता है उसको दूसरे मेथड से भी चेक किया जाता है। तो आज मैं मेदिनी एस्ट्रोलॉजी से चेक कर रहा हूँ और ये भी बताऊंगा आपको कि कितनी सीटें आ सकती हैं और 3 दिसंबर को जैसा भी होगा उसको ज़रूर मैं आकर इस चैनल के माध्यम से स्वीकार करूंगा। मेरे, मैंने जो प्रेडिक्शन लिया है उसके लिए मध्यप्रदेश जब इस्टेब्लिश हुआ था 1 नवंबर 1956, राजस्थान जब इस्टेब्लिश हुआ था थर्टीएथ मार्च 1949, इन दोनों का चार्ट बनाया है। और देखिए, 5 राज्यों का जो चुनाव है, भले इसको सेमीफाइनल के रूप में देखा जा रहा है, जिसमें से मिज़ोरम में तो मिज़ोरम की लोकल पार्टी ही चुनाव जीतने वाली है, छत्तीसगढ़ में जो सरकार है वो कंटिन्यू करेगी और तेलंगाना में जो बीआरएस की सरकार है वो भी वहाँ पर कंटिन्यू करने वाली है। तो जो दो राज्य बच रहे हैं, मैं केवल दो राज्यों का प्रेडिक्शन यहाँ पर करने आया हूँ, बाकी का प्रेडिक्शन पहले भी कर चुका हूँ कि जो मामला बनेगा उसमें मध्यप्रदेश राजस्थान में आप ये चेक कर सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है या नहीं बन रही है, या कांग्रेस की सरकार बन रही है। बाकी 3 जगह तो कंफर्म है। जिस दिन एग्जिट पोल आएंगे उस दिन भी आपको चुनाव के परिणाम से पहले जो रुझान आएंगे आपको वो भी मिज़ोरम का क्लियर है, किसी को डाउट भी नहीं होगा। छत्तीसगढ़ का भी क्लियर है और तेलंगाना का भी क्लियर है। जो मामला फंस रहा है वो मध्यप्रदेश और राजस्थान के बीच में फंस रहा है और ये लोग आपस में जो डिस्कशन कर रहे हैं, जो लगातार मैसेज भी मुझे कर रहे हैं कि क्या होगा मध्यप्रदेश में, कोई मामला तो नहीं फंस रहा है, किस तरीके की चीज़ें परेशानी हो रही है, क्या वहाँ पर बीजेपी आएगी कि नहीं आएगी या कांग्रेस की सरकार आएगी, कमलनाथ की वापसी आएगी, वापसी होगी या कमल वापस आएंगे। तो ये चीज़ ज़रूर चेक किया हूँ। देखिए, मध्यप्रदेश में जो मेदिनी ज्योतिष है, मेदिनी ज्योतिष का यूज़ क्यों इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जब आपने देखा होगा कि मेदिनी ज्योतिष एक ऐसी ज्योतिष होती है जिसमें किसी व्यक्ति विशेष की कुंडली पर आधारित होकर प्रेडिक्शन नहीं किया जाता है। किसी देश में या किसी राज्य में क्या चीज़ हो रहा है तो उसके लोकल जो चार्ट होते हैं वहाँ से चेक किया जाता है। जैसे इंडिया के लिए अगर प्रेडिक्शन किया जाएगा तो इंडिया का जो प्रेडिक्शन यानी भारत का जो प्रेडिक्शन है वो भारत की वृषभ लगन की कुंडली से प्रेडिक्शन करते हैं। लेकिन क्योंकि मध्यप्रदेश की हम बात कर रहे हैं तो मध्यप्रदेश का भी तो कुछ ना कुछ चार्ट होगा। तो मुंडेन एस्ट्रोलॉजी में ये निकल के आ रहा है कि ये जो चार्ट बन रहा है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन मध्यप्रदेश का, वो मकर लगन की कुंडली बन रही है और साथ में कन्या राशि की कुंडली बन रही है। मैंने पूरा एनालाइज किया है, एक प्रकार से कहिए तो पूरा रिसर्च एंड डेवलपमेंट जितना भी मैं कर सकता हूँ उन सभी को रिसर्च मैंने किया। ऑनेस्टली मैं ये चीज़ बताऊँगा, मैंने पूरे तरीके से रिसर्च कर लिया है। पहले पिछले लगभग तीस साल में जितनी भी सरकार आई है गई है, वो कब कब कैसे कैसे हुई है, मुंडेन उससे वो मैच कर रहा है। अब प्रेडिक्शन क्या कहता है उसको समझिए, केवल हम प्रेडिक्शन पार्ट पर चलते हैं। तीन दिसंबर को भले ही मैं देखिए इस बात को रिपीट कर रहा हूँ, भले ही अभी वहाँ पर जो चर्चा है या शोर है कांग्रेस के पक्ष में जा रहा है, जो चर्चा है और शोर है वो कांग्रेस के पक्ष में लोग कह रहे हैं। इसी तरीके से जैसे उत्तर प्रदेश में चुनाव हुआ था तो बीजेपी की जगह समाजवादी पार्टी के बारे में लोग ज़्यादा जोश भर रहे थे। लेकिन मैं अपने प्रेडिक्शन पर अडिग रहूँगा, मैं जो प्रेडिक्शन बता चुका हूँ उसी प्रेडिक्शन पर अडिग रहूँगा, किसी प्रकार का कोई प्रेडिक्शन चेंज नहीं है। और मेदिनी एस्ट्रोलॉजी ने भी जब कंफर्म कर दिया तो दिक्कत नहीं। मेदिनी एस्ट्रोलॉजी ने एकदम कंफर्म प्रेडिक्शन दे रहा है कि भारतीय जनता पार्टी वहाँ पर सरकार बनाने जा रही है। मध्यप्रदेश में बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे, बहुत सारे लोग मेरे बात से डिसएग्री भी करेंगे कि वहाँ तो कांग्रेस का हल्ला है, सब लोग कांग्रेस कांग्रेस बोल रहे हैं, वहाँ पर बीजेपी का तो कोई बोल नहीं रहा है। बट मैं जो कैलकुलेशन कर रहा हूँ उसमें बीजेपी के ही जीतने की संभावना ज़्यादा दिख रही है। और चुनाव जो होगा, आप इस तरीके से मत समझिए कि बराबरी वाला चुनाव होने वाला है, ये भी मैं आपको बता दूं मध्यप्रदेश के लिए विशेष रूप से ऐसा नहीं है कि जैसे पिछले बार हो गया था एक सौ नौ, एक सौ पाँच ऐसी सीटों का नहीं। जो टोटल सीट बन रही हैं उसमें बीजेपी को एक सौ बीस से एक सौ चालीस सीटें मिल सकती है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट बहुमत के साथ एक सौ बीस से एक सौ चालीस सीट निकाल कर ला रही है मेदिनी के अकॉर्डिंग, जबकि कांग्रेस जो है वो केवल 60 से 80 सीट लाएगी। मुझे पता है बहुत लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, कुछ भी बातें लिख सकते हैं, लेकिन ऑनेस्टली जो मुझे दिखाई दे रहा है मैं वो बोलूँगा। हाँ, ये भी एक्सेप्ट करता हूँ कि अगर कोई किसी प्रकार की त्रुटि होती है, गलती हो, तो उसको भी स्वीकार करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन जो मुझे दिखाई दे रहा है मैं वही बोलने वाला हूँ। आप इसको किसी भी तरीके से देख लीजिए, बीजेपी 120 प्लस सीटें लेकर आने वाली है और मध्यप्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। सीएम कौन होगा वो बाद में डिसाइड होगा, लेकिन बीजेपी मध्यप्रदेश में आ रही है। अब हम बात कर रहे हैं वहाँ जहाँ कल चुनाव होने वाले हैं राजस्थान के लिए। देखिए, राजस्थान का जो चार्ट बनता है वो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास का है, मिथुन लगन की कुंडली है और इनका राहु में बुध 2018 में चला था और वहाँ पर एक तगड़ा फाइट हो गया था और तगड़ा फाइट होने के बाद फाइनली जो है कांग्रेस वहाँ पर जीती थी। और अब जो चुनाव इस समय आ रहे हैं, क्योंकि राहु के अंदर चंद्र का अंतर चलेगा, चंद्रमा इस कुंडली में अगर आप कहा जाए तो अपने ही स्वराशि में उपस्थित हैं, तो चंद्रमा जब भी स्वराशि में रहेंगे वो पूरा कोशिश यही करेंगे कि जो उनका लगन का जो स्वामी है उसको डोमिनेट करना, उसी को बढ़ाने की पूरी कोशिश करना। तो फाइनल जो मेरा प्रेडिक्शन यहाँ पर राजस्थान को लेकर आ रहा है, वीडियो का ड्यूरेशन बढ़ाना नहीं चाहता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर दिखा दूँ, मैंने चार चीज़ का डिस वो किया, बीजेपी का, कांग्रेस का, और ये सारी चीज़ों का एनालिसिस किया। बाकी और भी मेरे पास पेपर है रिसर्च एंड जो डेवलप लगातार मैं करता रहता हूँ और ज़्यादातर वीडियो नहीं बना पाता हूँ, लेकिन जो रिसर्च करके मैं पूरा बनाता हूँ उसको मैं ज़रूर बता रहा हूँ। राजस्थान में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी जो है 110 से ज़्यादा सीटें वहाँ पर लेकर आएगी राजस्थान में, और कांग्रेस में भी, कांग्रेस जो रहेगी वहाँ पर कमज़ोर पड़ेगी, 60 से 80 सीट जो है कांग्रेस वहाँ पर लेकर आते हुए दिखाई दे रही। तो ओवरऑल देखिए, 5 राज्यों का चुनाव है, अब इसको किस तरीके से देखा जाएगा जब रिजल्ट आएगा। देखिए, जब रिजल्ट आएगा तो रिजल्ट आने के समय 3 राज्यों का तो चुनाव पहले से ही लगभग लगभग क्लियर है। मैं आज से नहीं बोल रहा हूँ, मैं पिछले जनवरी की जो 2023 की जो 10 भविष्यवाणी किया था और उसमें सत्ता का जो सेमीफाइनल था उसमें भी बताया था। उसमें हालांकि एक प्रेडिक्शन हिमाचल वाली थोड़ी सी गड़बड़ हुई थी, लेकिन उसको भी एक्सेप्ट किया था। अभी बाकी जगह का जो प्रेडिक्शन दिया हूँ, मिज़ोरम में मिज़ोरम की पार्टी जीतेगी, तेलंगाना में बीआरएस का आना कन्फर्म है, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस फिर रिपीट करने वाली है। कई लोग ये कह रहे थे कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस नहीं आएगी, बीजेपी आ जाएगी। इस बात से मैं डिसएग्री कर रहा हूँ, वहाँ पर कांग्रेस आएगी। लेकिन मध्यप्रदेश और राजस्थान ये दोनों राज्य ऐसे निकल कर आ रहे हैं जहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार या तो चुनाव के समय आपको दिखाई देगी या तो इनकी चुनाव के बाद सरकार बनते हुए दिखाई देगी। मेरे कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग 120 सीट कम से कम मध्यप्रदेश में और 110 सीटें कम से कम राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी को मिलता हुआ दिखाई देगा। बाकी आप निश्चित रूप से अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। और प्रेडिक्शन जैसा भी होता है, देखिए एक ऑनेस्ट एस्ट्रोलॉजर का फ़र्ज़ ये होता है कि अगर गलती भी हो तो वहाँ पर आपको ज़रूर लाइव, क्योंकि फेस करना ज़रूरी है और फेस करने के लिए चाहे प्रेडिक्शन जैसा भी हो उसको फेस करने में कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं है। गलत होता है तो मैं बार-बार अपने प्रेडिक्शन में बोल रहा हूँ, गलत करने पर रिसर्च डेवलपमेंट का काम और बढ़ता है। कोई भी आदमी 100% सही नहीं हो सकता है किसी भी चीज़ में, लेकिन अपना जो रिसर्च मैंने किया हुआ है, जो पहले मेथड से, कई लोग तो बोल रहे हैं माफ़ी मांगने आएंगे, ठीक है, आपकी बात अलग हो सकती है कि माफ़ी मांगने आएंगे या नहीं आएंगे, वो चीज़ें अलग है। लेकिन मैंने जो प्रेडिक्शन कर दिया है मैं उसी प्रेडिक्शन पर अड़िग हूँ और इतना ही मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा। बाकी क्या होगा वो 3 दिसंबर को पता चल जाएगा, 30 को एग्जिट पोल में भी रिजल्ट आप देखिएगा, लेकिन जो प्रेडिक्शन आ रहा है उसी को बोलना स्पष्ट है मेरे लिए। जो प्रेडिक्शन गलत आ रहा है उसको बोलने का कोई मतलब नहीं बन रहा है। और ऑनेस्टली कहा जाए तो प्रेडिक्शन में किसी प्रकार का बायसनेस मैंने नहीं देखा है और मध्यप्रदेश राजस्थान दोनों जगह ही बीजेपी की सरकार फाइनली बनने वाली है। तो अभी के लिए इतना ही, और जल्द ही बाकी प्रेडिक्शन भी आपको इस चैनल पर दिखाया जाएगा। थोड़ा सा रिसर्च डेवलपमेंट का काम मेरा अभी भी चल रहा है, मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ। पुणे के एक यूनिवर्सिटी में मेरा एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स का एक बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है, जिसको खगोल शास्त्र कहा जाता है हिंदी में। तो उसका जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसी पर मैं पूरा फोकस ज़्यादा किया हुआ हूँ और मेरा उद्देश्य है कि बहुत सारे बच्चों को एस्ट्रोलॉजी पढ़ाया जाए। मैथमेटिक्स होता है, मैथमेटिक्स तो गलत नहीं होती है, तो मैथमेटिक्स का जो रीजनिंग पार्ट है जो कि एस्ट्रोफिजिक्स है उसको पढ़ाऊँ, और एस्ट्रोनॉमी जो कि पूरा का पूरा मैथमेटिक्स है उसको पढ़ाऊँ। एस्ट्रोलॉजी अलग चीज़ है, एस्ट्रोलॉजी जो है वो अलग चीज़ हो जाती है, उसमें प्रेडिक्शन है, उसमें बहुत सारे प्रूफ नहीं होते हैं, उसमें बहुत सारे लोग जो होते हैं बायस्ड हो जाते हैं। लेकिन मेरा हमेशा से ये प्रयास है कि बायस ना होकर ऑनेस्ट प्रेडिक्शन दिया जाए। तो अभी के लिए इतना ही। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा। ओम नमः शिवाय।